Hello everyone and welcome to onlyias। स्वागत है आपका आज के Editorial Discussion में। आज हम कवर करेंगे चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। एक जो बात करेगा इंक्लूसिव डेवलपमेंट के बारे में, एक आर्टिकल हम कवर करेंगे GM क्रॉप्स के बारे में, एक आर्टिकल हम कवर करेंगे Fake News के बारे में, और एक आर्टिकल हमें बताएगा Fraternity के कॉन्सेप्ट के बारे में कि कैसे Fraternity इंपॉर्टेंट है, कैसे इंडियन Fraternity डिफरेंट है बाकी जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं उसके मुकाबले में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिस्कशन। सबसे पहले जो आर्टिकल हम पढ़ेंगे वो है Fake News के बारे में। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो इंडिया में बढ़ती जा रही है। ये टॉपिक बहुत रेलेवेंट है पेपर टू के लिए, जहाँ government policies and intervention for development in various sectors में क्या-क्या पॉलिसीज़ गवर्नमेंट बनवाती है, उस एरिया को अगर आपको आंसर करना है तो ये बहुत रेलेवेंट है और अक्सर इस पर क्वेश्चंस आते ही रहते हैं। तो सवाल ये है कि what is Fake News। देखिए, एक होती है इन्फॉर्मेशन। इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करना ही न्यूज़ फैलाना होता है ना। आपको कोई न्यूज़ देनी है तो आपको इन्फॉर्मेशन लोगों को प्रोवाइड करोगे। जब आप इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हो, और अगर आप एक जर्नलिस्ट हो या आप एक, एक व्यक्ति हो जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो या किसी को भी ट्रांसफ़र कर रहे हो, तो कभी-कभी गलत इन्फॉर्मेशन चली जाती है। तो वो दो तरह से जाती है। एक होती है मिस इन्फॉर्मेशन, एक होती है डिस इन्फॉर्मेशन। ठीक है, एक होती है मिस इन्फॉर्मेशन, एक होती है डिस इन्फॉर्मेशन। मिस इन्फॉर्मेशन इस तरह से होती है कि मान लो आपने पढ़ा कि हिंदी भारत की एक ऑफिशियल लैंग्वेज है, लेकिन आपने समझा इसका मतलब कि हिंदी भारत की राष्ट्रीय भाषा है, जो संवैधानिक रूप से नहीं है। आपको लगा ऑफिशियल मतलब राष्ट्रीय ही होगी तो हिंदी ही है, तो आपने इन्फॉर्मेशन आगे भी लोगों को प्रोवाइड कर दी। तो ये एक तरह की मिस इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आपको ऐसा लगा कि ये एक, हालांकि इन्फॉर्मेशन तो गलत है पर आपका कोई इंटेंट नहीं था कुछ गलत करने का। So that is a misinformation. लेकिन डिसइंफॉर्मेशन वो तब बन जाएगी जब आप उसका इस्तेमाल इसलिए करो ताकि चार लोगों के बीच में झगड़ा हो जाए। आपको पता है कि हिंदी नहीं है राष्ट्रीय भाषा, और मैं अगर ये बोलूँगा यहाँ तो कोई व्यक्ति आहत हो जाएगा और वो एक दूसरे के, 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 के बीच में झगड़ा हो जाएगा। वो होती है डिसइंफॉर्मेशन, जहाँ आप वॉलेंट्रीली सोच समझ के इन्फॉर्मेशन ऐसी स्प्रेड करते हो जिससे दिक्कत बढ़ सके। That is disinformation, जो किसी प्रोपेगेंडा को फैलाने के लिए, लोगों के बीच में झगड़े करवाने के लिए, इस तरह की किसी एक ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए अगर कोई गलत इन्फॉर्मेशन स्प्रेड की जाए उसे हम कहते हैं डिसइंफॉर्मेशन। मिस इन्फॉर्मेशन गलती से फैलती है, डिसइंफॉर्मेशन अक्सर इंटेंशनली फैलाई जाती है। और इंडिया में जो प्रोमिनेंट Fake News है वो पहले मिस इन्फॉर्मेशन कैटेगरी में आती थी, अब डिसइंफॉर्मेशन में बदल गई है। कैसे? मिस इन्फॉर्मेशन पहले ऐसे हुआ करती थी कि इंडिया में अंधविश्वास हमेशा से रहा है कुछ लेवल्स पे। तो मान लो आपने कोई, अ, पेड़ देखा, वो झुका हुआ सा था, रात को आपने देखा कुछ लाइट जल रही है उसके आसपास, तो आपको लगा कोई भूत है, तो आपने न्यूज़ चला दी उसके ऊपर। That is like a misinformation. आपको लगा यार ये तो भूत है, लेकिन आपको वहाँ पर आप कोई काम कर रहे हो चोरी वगैरह का, आपने बहुत कुछ सामान जमा करके रखा किसी हवेली में, और वहाँ पर वही न्यूज़ फैला रहे हो कि भाई यहाँ तो भूत है, ताकि लोग डर के मारे आए ना। That is disinformation. तो इंडिया में इस तरह की Fake News बहुत फैलती है और गवर्नमेंट को लगातार इसके ऊपर काम करना पड़ेगा, क्योंकि Fake News एक लार्ज स्केल मेनेस है देश में, जो क्योंकि इंडिया एक हेट्रोजेनस सोसाइटी है जहाँ पे बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, तो अलग अलग ग्रुप के अलग अलग इंटरेस्ट हैं, सबके अपने अपने तरीके के कुछ बिलीव्स हैं, उनके बीच में अगर आप Fake News फैलाओगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत बढ़ जाएगी। कॉन्टेक्स्ट ये है कि रिसेंटली देखा गया बहुत ज़्यादा Fake News बढ़ गई है और कर्नाटका पुलिस ने मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने के लिए फॉर पॉलिटिकल गेन्स, देखिए यहाँ जो मिस इन्फॉर्मेशन की बात की है, miss information for political gains, ये फैलाया गया एक टीवी एंकर के द्वारा, इसलिए उनके खिलाफ एक केस बुक किया गया है। ठीक है, डिसइन्फॉर्मेशन आपने बोला, इसका मतलब सीधी सी बात है कि इंटेंट ही गलत है। जैसे इन्होंने लिखा ना मिस इन्फॉर्मेशन, साथ में ऐड किया फॉर पॉलिटिकल गेन्स, तो ये Fake News टीवी एंकर के द्वारा फैलाई गई, इसके ऊपर ये केस खड़ा किया गया। तो ये इन्होंने इसलिए किया है कि उनको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा Fake News फैल रही है और कर्नाटका गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो एक फैक्ट चेकिंग यूनिट बनाएंगे जिसमें एक ओवरसाइट कम्युनिटी होगी, एक सिंगल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होगा, नोडल ऑफिसर्स होंगे जो इंग्लिश, कन्नड़ा और बाकी रीजनल लैंग्वेजेस के भी न्यूज़ को में भी कवर करेगी, जिससे कि Fake News पे कंट्रोल रहे। अब बात ये क्यों रेलेवेंट है ये, तो देखिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खासतौर पे केवल न्यूज़ चैनल्स ही नहीं, वहाँ पर अक्सर जो है वो प्रोपेगेंडा और मैनिपुलेटिव इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है ताकि लोगों के बीच में झगड़े हो जाएं या उसका फ़ायदा कोई पॉलिटिकल या किसी इकोनॉमिक गेन के लिए किया जाए। मान लो मैं आपको बोलूँ कि इस दुकान में जो है आप जो फ़ोन ले जाओगे तो फ़ोन पाँच साल चलेगा, गारंटी है, ऐसी कोई गारंटी लिख के नहीं दे रही, पर ये न्यूज़ फैल गई तो लोग उस दुकान में जाके सामान खरीदेंगे। इसके अलावा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि Fake News की वजह से हेट फैल रही है। कैसे? अफवाह उड़ जाती है कि कि व्हाट्सएप या फिर फेसबुक पर कि कुछ बच्चे उठाने वाले लोग यहाँ घूम रहे हैं, बाहर से कुछ लोग आए जो बच्चों को किडनैप कर कर रहे हैं। इस न्यूज़ को देखते हुए कई इलाकों में ऐसा होता है जैसे कोई बाहर का व्यक्ति आता है जो थोड़ा देखने में थोड़ा डिफरेंट हो या उस इलाके का ना हो, तो उन्हें लगता है हाँ यही न्यूज़ पड़ी थी, ये आदमी ज़रूर बच्चों को किडनैप करने के लिए आया। ऐसे में कई लोगों की हत्याएं हो चुकी हैं इस चक्कर में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसे कंट्रोल किया जाए। तो जो गवर्नमेंट ने कहा है कर्नाटका की, वैसा एक अपना फैक्ट चेकिंग यूनिट बनाएंगे जिसका काम होगा फैक्ट चेक करना, जो भी कम्युनिकेशन हो रही है सोशल मीडिया वगैरह पे उसके ऊपर काम करना, और कर्नाटका गवर्नमेंट का ये इनिशिएटिव है। लेकिन इससे हमें पता लगता है कि Fake News के बारे में हमारे पास इनफ जानकारी हो। डिसइंफॉर्मेशन क्या होता है, मिस इन्फॉर्मेशन क्या होता है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। एक फॉल्स इन्फॉर्मेशन आप फैला रहे हो ताकि पब्लिक का जो व्यू हो मैनिपुलेट किया जा सके, आपकी जो इन्फॉर्मेशन होगी बायस्ड होगी एक पर्टिकुलर पार्टी या एक पर्टिकुलर ग्रुप के प्रति, ताकि लोग पोलराइज हो जाएँ और एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो जाएँ। Fake News का इस्तेमाल केवल पॉलिटिकल गेन्स के लिए नहीं, इकोनॉमिक गेन्स के लिए भी किया जाता है। अब मान लो बहुत बार कहा जाता है कि, कि यूनेस्को ने बोल दिया कि भारत का जो राष्ट्रगीत है वो दुनिया का बेस्ट राष्ट्रगान, नेशनल एंथम इंडिया का वर्ल्ड का बेस्ट नेशनल एंथम है। कई लोगों ने न्यूज़ पढ़ी होगी पहले भी बचपन में, लेकिन ऐसा कोई था नहीं। अगर आपने बचपन में सुना होगा तो एक पारंपरिक अफवाह चलती है कि अगर पेंसिल के छिलके को आप दूध में डालोगे तो वो रबर बन जाएगी, रात भर छोड़ दोगे तो। ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन कई सालों तक ये अफवाह उड़ती थी मार्केट में। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो ये तो चलो छोटी मोटी चीज़ें, इससे किसी का नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर आप पब्लिक प्रॉपर्टी को मिस फैलाने के लिए किसी को के बारे में अपनी मिस इन्फॉर्मेशन फैला दी, डीप फेक का इस्तेमाल करते हुए कोई किसी धर्म के बारे में गालियाँ दे रहा है या किसी धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोगों को मारने की बातें कर रहे हैं, उससे दंगे फैलते हैं, लोगों की जानें चली जाती हैं। तो इसका बहुत बड़ा सोशल इम्पैक्ट होता है, पर्सनल इम्पैक्ट होता है और इकोनॉमिक इम्पैक्ट भी हो जाता है। कभी कभी मिस इन्फॉर्मेशन या Fake News का इस्तेमाल कर कर स्टॉक मार्केट भी मैनिपुलेट की जाती है। जैसे आपने एक न्यूज़ किसी एक चैनल अगर रन कर दी कि मान लो टाटा जो है वो कोई एक कंपनी को एक्वायर करने वाली है, तो उस कंपनी के शेयर्स अचानक से आसमान में पहुंच जाएंगे, उसके शेयर होल्डर्स को बहुत सारा फायदा होगा, वो अपना सारा शेयर बेचेंगे और निकल जाएंगे और कोई कंपनी एक्वायर होने वाली नहीं है। अगले दिन जब सच्चाई सामने आएगी तो फिर वो शेयर नीचे आ जाएगा। तो इस तरह से एक इकोनॉमिक इंपैक्ट भी क्रिएट किया जा सकता है Fake News के द्वारा। रिसेंटली जैसे एक पेंटागन जो वहाँ की जहाँ पे आर्म फोर्सेस का ऑफिस है अमेरिका का, उसको उड़ाते हुए एक फ़ोटो बनी थी, उसके बाद स्टॉक मार्केट धड़ाम हो गया था। कोविड के बारे में हमने सुना कि जब पेंडेमिक था कि भाई चिकन खाने से कोविड हो जाता है, चिकन मत खाइए, और कई जगह ऐसी न्यूज़ आती है कि भाई ये जो व्यक्ति हैं ये अपने साथ कोविड ला रहे हैं। इस तरह कई सारे जो मिस इन्फॉर्मेशन फैली, Fake News फैली कि भाई आप घर से निकलोगे आपको कोविड हो जाएगा, हवा में कोविड फैल रहा है, ऐसी चीज़ें जब न्यूज़ में आई तो लोगों को बहुत बड़ा इसका पर्सनल लॉस, इकोनॉमिक लॉस हर तरह का हुआ। तो इसलिए इसे रोकना बहुत ज़रूरी है। और कहा जा रहा है पोल्ट्री इंडस्ट्री को तो तीन बिलियन डॉलर का लॉस हुआ था चिकन इंडस्ट्री को उस टाइम में, कि कोविड चिकन फैलने खाने से या मीट खाने से फैलता है इसकी वजह से। सो ये एक बहुत बड़ी दिक्कत है। फिर नेशनल सिक्योरिटी को खतरा है, जैसे पाकिस्तान, चाइना अक्सर यूज़ करते हैं नॉन स्टेट एक्टर्स का इंडिया के खिलाफ ही प्रोपेगेंडा करने के लिए। और ये सब चीज़ें जो ये लगातार आपको दिख रहा है अलग अलग लेवल पर थ्रेट पहुंचाती है। अब कई सारे टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं इसको फैलाने के लिए, जैसे deep fake. Deep fake fake में किसी व्यक्ति की ऑडियो या वीडियो को ऐसे मैनिपुलेट करते हैं कि आपको लगता है कि जैसे कोई एक व्यक्ति है उसकी जगह आप प्राइम मिनिस्टर मोदी का चेहरा लगा दो या किसी क्रिकेटर का चेहरा लगा दो, तो आपको लगेगा अच्छा ये इस व्यक्ति ने ही कहा है, जबकि उन्होंने बिल्कुल भी नहीं कहा। तो डीप फेक जैसे आप देख रहे हैं यहाँ व्यक्ति बिल्कुल टॉम क्रूज़ बना दिया, ये इस व्यक्ति ने जो भी कहा होगा इसका डीप फेक क्रिएट करके ऐसा लगेगा कि टॉम क्रूज़ कुछ कह रहे हैं। टॉम क्रूज़ एक फेमस अभिनेता है हॉलीवुड के। तो इस तरह की चीज़ें जब होती हैं तो इसे आप मॉर्फ कहते हैं। मॉर्फ करके एक डीप फेक बनाते हैं। इतना ज़्यादा फेक इमेज होता है ये कि, लेकिन फिर भी वो इतनी बेहतरीन तरीके से बनाया जाता है कि लगता है कि सही में उसी व्यक्ति ने किया है जिसका चेहरा उसके ऊपर इम्पोज किया गया है। इसका फ़ायदा तो ये है कि आप जैसे फिल्म मेकिंग या अच्छी आप एंटरटेनिंग वीडियोस बना सकते हो, लेकिन दिक्कत ये आती है कि जब इसका इस्तेमाल किया जाता है Fake News फैलाने के लिए और हिंसा भड़काने के लिए, एआई और इसका इस्तेमाल करते तो आवाज़ भी आप मैनिपुलेट कर सकते हो। मेरी ही आवाज़ में आप एआई में डाल के मेरी ही आवाज़ से कुछ बुलवाओगे तो वो लगभग मिलती जुलती मेरी आवाज़ से कोई गाली भी किसी को दे सकते हो एआई का इस्तेमाल करके। तो इसका इस्तेमाल किया जाता है कई ज़रा भड़काऊ भाषण क्रिएट करने के लिए जिससे कि हिंसा फैले। तो डीप फेक और एआई का इस्तेमाल करके ये रियलिस्टिक इमेजेस या ऑडियोज़ बनाकर और ज़्यादा दिक्कतें पैदा की जाती हैं और ज़्यादा प्रॉब्लम सोसाइटी में क्रिएट हो सकती हैं। और एग्जाम्पल के तौर पे तमिलनाडु में हिंदू स्पीक हिंदी स्पीकिंग लेबर्स के खिलाफ कहा गया कि उनको मारा गया, जो कि नहीं हुआ था, इट वॉज ए फेक. तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं सिर्फ सेंटिमेंट्स को हर्ट किया जाता है। कई जगह आप रिलीजियस, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम्स हो, उनकी भावनाओं को आहत करने के लिए भी डीप फेक क्रिएट करके सोशल मीडिया पर डाल दिया। तो ये क्या करता है, कम्युनल डिसहार्मनी और सोशल डिवीजन फैलाता है। देखिए एक पुरानी बात कही जाती है कि जब पहले दंगे करवाने होते थे तो या तो आप मंदिर के आसपास कहीं पर एक मांस का टुकड़ा फेंक दो, या मस्जिद के पास किसी पर्टिकुलर मांस का टुकड़ा फेंक दो, उससे वहाँ के लोग भड़क जाएंगे कि किसी और धर्म के व्यक्ति ने किया होगा तो हिंसा हो जाएगी। इस तरह की चीज़ें पहले की जाती थी, अब जो है उसका स्वरूप डिजिटल हो गया है। कोई डीप फेक बना के, कोई फेक इमेज बना के बोल देगा इस व्यक्ति ने ऐसा कहा, इस धर्म के व्यक्ति ने आपके धर्म के बारे में ऐसा कहा, और वहाँ दंगे हो जाते हैं, जहाँ loss of property, loss of life तो होते ही होती हैं। इसी प्रकार से मॉब्स, मॉब लिंचिंग की खबरें मोस्टली इस तरह से पुश की जाती हैं। तो इसलिए बहुत बड़ा प्रभाव है ये हमारे सोसाइटी के ऊपर पड़ रहा है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम Fake News को कम करें। और जिस तरह से ये भी चीज़ें हो रही हैं कि Fake News का इस्तेमाल करके ही आप किसी की इन्फॉर्मेशन फैला रहे हो कहीं से कहीं, एआई या फिर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके डेटा को इस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि लोगों के की मेंटालिटी के साथ खेला जा सके। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि Fake News को कंट्रोल किया जा सके, प्राइवेसी को प्रोटेक्ट किया जा सके। इसलिए अलग अलग स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। तो ये किसी व्यक्ति की इन्फॉर्मेशन को टार्निश करते हुए किसी किसी पर्टिकुलर इंफ्रास्ट्रक्चर के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाए कि भाई ये अगर यहाँ पर मान लो एक फैक्ट्री खड़ी हो गई तो यहाँ गैस लीक होगी, सारे लोग मारे जाएंगे, तो उस बिज़नेस को खड़ा होने से पहले आप रोक रहे हो, उससे एम्प्लॉयमेंट पर नुकसान होगा और रिलीजियस सेंसिटिविटी हर्ट होती है इन चीज़ों से। तो कई चीज़ें ऐसी हैं जो Fake News करती है, इसको रोकना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके लिए क्या क्या लीगल मेजर्स हैं, तो आईपीसी की सेक्शन 153 ए है जो क्रिमिनलाइज क्रिमिनलाइज करती है कोई भी ऐसा एक्ट जो अलग धर्म या वर्गों के बीच में नफरत फैलाता है। फिर सेक्शन 69 A of IT act 2000 ये अधिकार देता है कि नेशनल सिक्योरिटी में या सेफ्टी को लेकर आप किसी भी इंफॉर्मेशन को ऑनलाइन ब्लॉक कर सकते हो नेसेसरी है तो। फिर डीएमए एक्ट है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, जहाँ पर फॉल्स वार्निंग अगर दी जाए किसी डिजास्टर को लेकर, जैसे बाढ़ आने वाली है, तूफान आने वाला है या भूकंप आने वाला है या साइक्लोन आने वाला है, उसके बारे में आपने कुछ और न्यूज़ उड़ा दी कि भाई कल ही साइक्लोन आ जाएगा, इतना बड़ा साइक्लोन है, आप भाग जाओ, तो लोग घर छोड़ के चले जाएँ और फिर उनके घरों पर डाका लग जाए, या फिर या फिर कहीं पर आपने ऐसे न्यूज़ उड़ा दी कि आग लग गई, ऐसा कुछ हो गया और वहाँ पर एक मॉब फ्रेंजी हो जाए और लोग भगदड़ के शिकार हो जाएं। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए भी डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में प्रावधान किए गए। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। आईपीसी का section 153A, 69A of IT act, ये आपको पता होना चाहिए ताकि अपने आंसर्स में आप ईजिली इन पॉइंट्स को ऐड कर पाओ। फिर आईटी रूल्स हैं जिसके अंदर आप जो कंटेंट कोई बना के ऑनलाइन पब्लिशर न्यूज़ में डालते हैं, सोशल मीडिया इंटरमीडिएट्स में डालते हैं, उनको रेगुलेट किया जाता है। इसके अलावा आपके इथिक्स कोड हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कि फैक्ट और मिसलीडिंग न्यूज़ ना ना प्रोवाइड की जाए। फिर digital personal data protection bill 2023 में आया है जिसमें प्रोविज़न है कि इंडिविजुअल का डेटा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कैसे सेफगार्ड किया जाए ताकि उनकी प्राइवेसी बची रहे, उनको प्राइवेसी को कोई ख़तरा ना हो। इन सब का ध्यान रखते हुए ये प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए हैं, ये स्कीम्स लॉन्च की गई हैं, ये ऑलरेडी प्रोविजंस लीगली अवेलेबल हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है। तो किस तरह से रोका जा सकता है? सबसे पहले Fake News रोकने का तरीका है, आपने कितने भी लीगल प्रोविजंस ले आए उससे काम नहीं चलेगा। आपको सबसे पहले जो व्यक्ति न्यूज़ पढ़ रहा है उसको जागरूक होना भी ज़रूरी है। आप कोई न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले आप उसको वेरीफाई करें कि ये सही है या नहीं। ऐसे सोर्स पर रिलाई करें जो सही न्यूज़ देता है।
और एक पब्लिक अवेयरनेस होनी चाहिए। अगर कोई इमेज आप देख रहे हैं तो उसकी रिवर्स गूगल सर्च करेंगे तो आपको पता लग जाएगा इमेज कहाँ से उठाई गई है। हम अक्सर देखते हैं कि कुछ दंगों की फ़ोटो इंडिया में कहा जा रहा है इस धर्म के लोगों को मारा गया और वो इमेज असल में कहीं और की होती है। आप देखोगे रवांडा या इंडिया की आज से दस साल पहले कुछ हुआ उसकी फ़ोटो आज सोशल मीडिया पर सर्च कर रही है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो देखा जाए। गूगल ने भी किया कि अबाउट दिस रिजल्ट, वो बता देते हैं कि कब की इन्फॉर्मेशन है ताकि लोग इसमें कंफ्यूज ना हो जाए कि अभी ऐसा कुछ हुआ है। इसके अलावा इनविड का एक टूल है जो फेक वीडियो आपको बताता है कि ये वीडियो फेक है या ओरिजिनल है। डीप फेक भी इस तरह से काउंटर किया जा सकता है। तो आपको सोर्स को पढ़ना और एक्सपर्ट से पूछना। कभी कभी ऐसा भी होता है कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जो जोक्स या सेटायर पब्लिश करती हैं कि भाई सरकार ने कहा है कि जो लोग सोएंगे आठ घंटे से लेके पच्चीस घंटे चौबीस घंटे उनको एक अवार्ड दिया जाएगा। ऐसे कई सेटायर बनते हैं, तो सेटायर को आप सही तो नहीं मान रहे, तो वो सेटायर वाले लिख देते हैं वहाँ कि it's a joke, it's a satire. तो वो भी चीज़ें पता होनी चाहिए कब की न्यूज़ है। आप एक्सपर्ट, अब तो कई ऐसी फैक्ट चेकिंग वेबसाइट्स भी जहाँ से फैक्ट चेक भी किए जा सकते हैं, जिसके लिए जैसे एक फ्रेमवर्क बनाने की ज़रूरत है। जैसे इंटरनेशनल एक प्रैक्टिस है I F C N, international fact checking network है, जिसके कुछ कोड ऑफ प्रिंसिपल्स है, उसके तहत कई ऑर्गेनाइजेशन पार्ट होती है इसका। ऐसा ही कुछ इंडिया को करना चाहिए। इंडिया को लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क बनाना चाहिए ताकि फ्रीडम ऑफ स्पीच भी बची रहे, लेकिन ऐसा कोई Fake News या भड़काऊ भाषण लोग ना फैलाए जिससे समाज में और दिक्कतें पैदा हो जाएँ। रिक्वायरमेंट है अवेयरनेस की। जैसे हमें पता है हमारे तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है अंडर आर्टिकल 51 ए कि हम साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करें, स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी और रिफॉर्म डेवलप करें। तो जो स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी है ये हमें बताता है कि भाई हम श्योर करें कि भाई जो भी हम न्यूज़ पढ़ रहे हैं वो सही है या नहीं, क्या ये फेक तो नहीं है। फिर एक फैक्ट शाला शुरू किया गया गूगल के द्वारा ताकि लोगों को ट्रेन किया जाएगा ऑर्गेनाइजेशन को, ताकि वो फेक, Fake News को स्पॉट कर पाएँ और उसको रोक पाएँ और समझ पाएँ अच्छा ये Fake News है। इसी तरह से हमें ज़रूरत है जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो, क्योंकि देखिए इतने सारे वेब पेजेस हैं, इतने सारे ब्लॉग्स हैं, इतने सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, Fake News को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। स्पेसिफिकली जो जैसे इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप्स हैं, जैसे व्हाट्सएप हो गया, टेलीग्राम हो गया, यहाँ पर तो पीयर टू पीयर मैसेज आता है ना, व्यक्ति से व्यक्ति तक, वो समाज में सबको दिख नहीं रहा, मैं आपको भेजूंगा आप ही को दिखेगा, मुझे ही दिखेगा। तो उस तरह अगर कोई हज़ार लोगों को मैसेज भेज रहा है कोई मिस इन्फॉर्मेशन या डिस इन्फॉर्मेशन, तो उससे बहुत ज़्यादा फेक कोई न्यूज़ अगर फैलाई जा सकती है, उसको पकड़ना भी मुश्किल होता है। इसलिए हमें ज़रूरत है कि हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो, ताकि उनके नंबर भी बढ़े, एक्सपर्टीज़ भी बढ़े, ताकि वो काउंटर कर पाएँ। प्लस डिजिटल मीडिया को रेगुलेट करना पड़ेगा, जो इंटरमीडियरीज हैं जैसे गूगल या फेसबुक है या इंस्टाग्राम है, हालांकि फेसबुक का ये वो भी, इन पे जो डेटा मूव कर रहा है उनकी भी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो एआई का इस्तेमाल करके इसे रोकें, या जिस तरह से भी एक फेक कंटेंट है इसको रोका जाए और जो पब्लिशर्स हैं उनको इसके खिलाफ कड़ी सज़ा दी जाए, तभी जाकर हम इसको ढंग से मैनेज कर पाएंगे, तभी हम FAke News से मुक्ति पा पाएंगे। तो ये हो गई FAke News के बाद। अगला आर्टिकल बात करता है Inclusive growth के बारे में। Inclusive growth GS Paper 3 का इंपॉर्टेंट पार्ट है, सब टॉपिक है ये। तो कैसे Inclusive growth इंडिया में बढ़ाई जा सके, क्या दिक्कतें हैं, ये इस आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे। अब ये टॉपिक न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि हाल ही में जो जी ट्वेंटी लीडर्स की डिक्लेरेशन हुई थी, दिल्ली डिक्लेरेशन में बात किया गया था कि जो डिजिटल डिवाइड है, यानी एक वर्ग के पास डिजिटल, अ, सुविधाएं ज़्यादा हैं, एक पूरा वर्ग है जिसके पास डिजिटल इक्विपमेंट्स नहीं है, डिजिटल फैसिलिटी फैसिलिटीज़ नहीं है, तो वो डिवाइड कम करने के लिए समाज में इंक्लूसिविटी और सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यानी सतत विकास की बात जो करते हैं वो बढ़ाने की बात की गई है। एक जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क की बात की गई थी फॉर डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, और इंडिया ने बोला क्यों ना हम एक global digital public infrastructure repository बनाएं ताकि दुनिया में जो भी लोग हैं इसको एक्सेस कर पाएँ और जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर जो सुविधाएं हैं इन्हें डेवलप करने में ग्लोबली मदद मिले। और मेन मुद्दा इसका ये था कि कैसे हम एक ज़्यादा इंक्लूसिव सोसाइटी डेवलप कर पाएँ, और इसमें मुख्य रूप से एजेंडा था इंक्लूसिविटी का। इंक्लूसिविटी आखिरकार क्या है, कैसे होती है, क्योंकि, अ, ज़्यादा हमारे पास टाइम भी नहीं है, इतना नहीं हम दो घंटे डिस्कस करें, तो एक टॉपिक को हमने कोशिश किया मैं फ्रेमवर्क कैसे डिस्कस करूँ। देखिए Inclusive growth जो इस आर्टिकल के पॉइंट्स हैं वही हैं, बेसिकली चार पिलर्स पर बेस्ड होते हैं। वाइस जिसे हम कहते हैं, wellbeing of a society, inclusivity कि सबको इसमें हिस्सेदारी मिले, सस्टेनेबिलिटी कि वो ऐसी चीज़ हो जो ऐसा नहीं कि पाँच साल आपने विकास किया और बहुत इकोनॉमिक ग्रोथ करी लेकिन उसमें इतना कचरा डेवलप किया, इतनी तबाही मचाई कि पाँच साल बाद वहाँ रहने लायक ही नहीं रही वो जगह। बल्कि आप ऐसी डेवलपमेंट चाहते हो जो आपके लिए भी हो और आने वाले अगले, अ, जो जनरेशन है उसके लिए भी हो। तो सस्टेनेबिलिटी की बात है, जो एनवायरमेंटली भी सस्टेनेबल हो, इकोनॉमिकली भी सस्टेनेबल हो। और चौथा पार्ट है इक्विटी, यानी एक समता हो, ऐसा नहीं कुछ लोग अमीर हुए जा रहे हैं बाकी लोग गरीब हो रहे हैं। तो वो चार पिलर्स हैं ग्रोथ की इंक्लूसिविटी की, वो है wise, wellbeing, inclusivity, sustainability और इक्विटी। इन पर फोकस करते हुए कोई गवर्नमेंट किस तरह काम करती है उससे उस सोसाइटी की इंक्लूसिविटी, Inclusive growth का पता लगता है कि अगर आपकी सिर्फ ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ का मतलब क्या, अगर जीडीपी बढ़ती जा रही है, जीडीपी बढ़े, मान लो आज आपकी जीडीपी एक ट्रिलियन डॉलर हो जाए, वैसे इंडिया की थ्री पॉइंट सेवन फाइव है, तो मान लो पाँच ट्रिलियन डॉलर हो जाए और उसमें से दो ट्रिलियन डॉलर जो है वो केवल आपकी दो कंपनीज का का, की हिस्सेदारी हो, बाकी पूरे आपके डेढ़ सौ करोड़ दो, जो डेढ़ सौ करोड़ लोग हैं वो दो ही ट्रिलियन इकोनॉमी का पार्ट है, उनका पूरा जो प्रोडक्शन है वो एक ट्रिलियन में है और तीन कंपनियां ही एक एक ट्रिलियन डॉलर्स की हो जाएं। तो हुआ ये कि डेवलपमेंट हुई, ग्रोथ हुई नहीं, ग्रोथ हुई लेकिन डेवलपमेंट नहीं हुई, क्योंकि मोस्टली चीज़ें जो है वो कुछ कंपनीज के पास रह गई और आम व्यक्ति के पास ना धन आया ना परचेजिंग कैपेसिटी आई। तो रैदर रिक्वायरमेंट ये है कि जो आपकी ग्रोथ हो वो इक्विटी भी लाए, समता भी लाए समाज में, इनइक्वालिटी ना बढ़ा दे, इक्वालिटी और इक्विटी दोनों लाए सोसाइटी में, सस्टेनेबल हो, ऐसा नहीं कि पोल्यूशन फैलाते जा रहे हैं, इन्वायरमेंटल तबाह करते जा रहे हैं, ऐसा ना हो केवल एक वर्ग के लोगों को ही लेके चले, इंक्लूसिव हो, हर वर्ग को इसमें इंक्लूड किया जाए इसकी ग्रोथ में और सबके वेलबींग के ऊपर काम करे। तो ये चीज़ें हैं जो एक ग्रोथ का इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है किसी भी कंट्री के लिए। अभी अगर हम बात करें तो जब आपको वेलबींग बढ़ाना है, वेलबींग कैसे बढ़ेगा? वेलबींग तब बढ़ेगा जब आपकी सोसाइटी के लोगों के पास क्या हो, एक एक्सेस टू रिसोर्सेज हो और उसके अलावा उनके पास बेहतर सुविधाएं हों। तो इसके लिए हेल्थ की सुविधाएं अच्छी होनी चाहिए, उनका एनवायरनमेंट क्लीन होना चाहिए, उनके आसपास एजुकेशन की अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए, उनके पास स्किल होना चाहिए। तो एजुकेशन और स्किल के लिए गवर्नमेंट ने कौन-कौन सी लॉन्च की है योजनाएं? तो साक्षर भारत, ठीक है, आपने अलग-अलग लेवल पे स्कॉलरशिप्स दे रखी हैं, अलग-अलग कम्युनिटीज़ को दे रखी हैं। जब हम सोशल सोसाइटी पढ़ते हैं तो वहाँ स्कीम्स का पूरा एक एडिशनल टॉपिक ही हम कवर करते हैं, ठीक है। फिर आपने हाई स्कूल लेवल पे, सेकेंडरी स्कूल लेवल पे, यूनिवर्सिटी लेवल पे और एडवांस लेवल पे, हर लेवल पे अलग तरह की स्कीम्स लॉन्च करी है, ठीक है। फिर आपने अटल टिंकरिंग लैब हो, ये सब तो हो गई। चलो मान लो आपने इनो-, इनोवेशन रिसर्च के ऊपर काम किया, एनवायरनमेंट क्लीननेस के ऊपर आपने अलग-अलग काम किए हैं, ठीक है। ग्रेडेड प्लान इंडिया दिल्ली में चलता था कि पॉल्यूशन कंट्रोल रहे, वो तो हुआ ही। ये सब एक आस्पेक्ट है। दूसरा आस्पेक्ट जो इकोनॉमिक आस्पेक्ट है यहाँ, वो हम प्राइमरली डिस्कस करेंगे, जिसमें जो मेन कंपोनेंट है वो है पहला स्किल डेवलपमेंट। स्किल डेवलपमेंट किसी सोसाइटी के लोगों की होगी अगर सभी वर्ग के लोगों में इंक्लूसिव स्किल डेवलपमेंट हो रही है, इसका मतलब ग्रोथ की संभावना वहाँ ज़्यादा होगी। वो ग्रोथ जिनमें हर वर्ग का आदमी हिस्सेदार हो पाए, ये नहीं कि केवल जो अमीर लोग हैं जो कॉलेज की यूनिवर्सिटी की एजुकेशन अफोर्ड कर पा रहे हैं वही लोग केवल स्किल रहे। तो स्किल डेवलपमेंट को बढ़ाने के लिए, इसको इंक्लूसिव बढ़ाने के लिए हमने कौशल भारत जो योजना है लॉन्च करी, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कोऑपरेशन बनाई, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो स्किल्ड हो पाएँ। एक बार वो स्किल्ड हो पाएंगे तो वो ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट हो पाएंगे। वो अगर इंडिया में कल फॉक्सकॉन आज आके अपनी फैक्ट्री खोलता है या टाटा अपना फैक्ट्री एक्सपेंड करता है, तो आपके पास स्किल है तो आप उसमें काम कर पाएंगे। तो वो एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। फिर बात आती है Inclusive growth के लिए इंपॉर्टेंट है एक सोसाइटी में फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, जो वित्तीय क्षेत्र है उसमें सब की भागीदारी हो। ये नहीं हो कि जो आपके बैंक्स हैं वो सस्ती दरों पे अभी इंटरेस्ट दे रहे हैं। मान लो आपको लोन लेना है तो आपको दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट पे लोन मिल जाएगा, ठीक है। और कोई व्यक्ति ऐसा है जो किसी गांव में रहता है, वो किसी बैंक में एनरोल्ड नहीं है, तो वो किसी साहूकार के पास जाके वहाँ से पैसे ब्याज पर ले रहे हैं, तो वहाँ पर वो ब्याज दे रहे हैं पच्चीस परसेंट, पचास परसेंट ऐसा ब्याज लिया जाता है नॉर्मली। तो अगर वही व्यक्ति जो बाहर ब्याज ले रहा है, जिसकी चक्रवृद्धि यानी कंपाउंड इंटरेस्ट लग रहा है और बहुत महंगा उन्हें कर्ज चुकाना पड़ रहा है, कंपेयर टू that अगर वो व्यक्ति फाइनेंशियल इंक्लूजन में रहे तो बैंकिंग सिस्टम जो इंडिया का है वो उसको हेल्प कर पाएगा। केवल दस से बारह परसेंट का लोन जो इंडिया के बैंक्स ऑफर करते हैं, जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग इंडिया की है, प्रायोरिटी सेक्टर में जो लोग हैं P S L, priority sector lending में मतलब जैसे किसान हो गए या जो महिलाएं हो गई, जो S C S T group के लोग हैं, उनको भी जो रिबेट मिलती है लोन्स में, उसका फ़ायदा तभी मिल पाएगा ना जब वो फाइनेंशियली इंक्लूसिव इंक्लूसिव होंगे इंडिया के मेन बैंकिंग चैनल्स में। तो इसीलिए 2008 से आज आप देखो तो जो जैम ट्रिनिटी है, आधार, जनधन और मोबाइल, इसका फ़ायदा उठाते हुए इंडिया में आज लगभग 80% जो एडल्ट हैं सबके पास बैंक अकाउंट या फिर फाइनेंशियल इंक्लूजन है, फैमिलीज मोस्टली कवर हो रही हैं। इसका मतलब सबके पास जो फाइनेंशियल सर्विसेज है, फाइनेंशियल लिटरेसी है, वो भी बढ़ गई है। तो वो एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। उसी तरह से आप देखो, ज़रूरत ये भी है अगर आपको ग्रोथ इंक्लूसिव बनानी है कि आप टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करो। इसके लिए बात की गई है framework for digital public infrastructure system. One future alliance की बात की है इंडिया ने कि हम एक ग्लोबल डिजिटल पब्लिक रिपोजिटरी बनाएंगे। इसके लिए इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने देखो हर चीज़ को डिजिटाइज करने की कोशिश की है, चाहे आप यूपीआई पेमेंट्स की बात कर लो, चाहे लोगों को पहले मुफ्त जो टैबलेट्स की भी योजना चली थी स्टूडेंट्स को, तो इस तरह से इंडिया में इसको और ज़्यादा अफोर्डेबल बनाया गया है। फिर इकोनॉमिक ग्रोथ ऑब्वियसली वो सबसे इंपॉर्टेंट है, ग्रो ही नहीं करोगे तो भाई तो इनका क्या ही फ़ायदा। तो ग्रोथ के लिए इंडिया ने अलग अलग स्कीम्स लॉन्च करी, चाहे स्टार्टअप इंडिया या स्टैंड अप इंडिया है, अपने परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव जो स्कीम की है मैन्युफैक्चरिंग को पुश करने के लिए, जहाँ पर कई कंपनियों ने इंडिया में अपने ऑपरेशन अब स्टार्ट किए हैं। फिर गति शक्ति जैसे आपके मिशन है ताकि और ज़्यादा एफिशिएंट इंडिया की ग्रोथ हो पाए। ये सब जब होगा तब हम देखेंगे इंडिया की ग्रोथ इंक्लूसिव होते हुए, और यही हमें देखने को मिल रहा है, यही वो स्टेप्स हैं जो इंडिया ने लिए हैं इंक्लूसिविटी बढ़ाने के लिए। तो ये आर्टिकल प्रोमिनेंटली इन्हीं की बात करता है। अब इसमें क्या चैलेंजेस हैं वो भी इसमें बात की गई। चैलेंजेस क्या है, सबसे बड़ी बात इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है। अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है? क्योंकि मोस्टली लोग जो है वो मैनुअल लेबर का काम करते हैं या फिर प्राइमरी सेक्टर और एग्रीकल्चर में भागीदारी लेते हैं। इंडिया का 48% जो एम्प्लॉयमेंट है वो कहाँ से आता है, तो वो एग्रीकल्चर से आता है और एग्रीकल्चर रिलेटेड सेक्टर से आता है। तो जब तक आप उसके ऊपर डिपेंडेंट हैं, आपके पास अपस्किल करने के, ग्रो करने के चांसेस कम है। इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट रेट अर्बन लेवल पे 7.8% है, रूरल लेवल पे 5.3% है और ओवरऑल 6.1% है। तो जो प्राइमरी सेक्टर के ऊपर डिपेंडेंस है एक बड़े वर्ग की, इसकी वजह से इंडिया में अभी जो स्किलिंग है वो हो नहीं पा रही। वो जो अगर कंपनी आती भी है तो एक बड़ा वर्ग जो है उसको उसका फ़ायदा नहीं मिलता। एक छोटे वर्ग में जो शहरी लोग हैं, जो लेट्स से उसमें भी डिवीजन है साउथ नॉर्थ का, सदर्न स्टेट या जो कोस्टल स्टेट्स हैं उनके पास ज़रा बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इसकी वजह से हम देखते हैं रीजनल डिस्पैरिटी बहुत ज़्यादा है। नॉर्थ वर्सेस साउथ का डिवाइड आपको देखने को मिलता है। ईस्टर्न स्टेट्स जो है वो सबसे पिछड़े हैं, चाहे असम की बात करो, झारखंड की बात करो, उड़ीसा, बिहार या आपका ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, वो इलाके बहुत रीजनल डिस्पैरिटी वहाँ फेस करते हैं। वहाँ इन्वेस्टमेंट भी नहीं आती है। मेनली जो इन्वेस्टमेंट है वो तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात में आती है। तो उसे कम जब तक हम करेंगे तब तक हमारी ग्रोथ इंक्लूसिव नहीं कहलाएगी। आपके मेजोरिटी का सेक्शन जहाँ रह रहा है वहाँ पे आपकी फैक्ट्रीज नहीं है, वहाँ मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, तो ऐसे कैसे काम चलेगा। पॉवर्टी में इंडिया ने बहुत काम किया, बहुत लोगों को निकाला, लेकिन अभी भी around 373 million people are in acute deprivation, जो बीपीएल से भी नीचे के लेवल पर है। तो उन वो जब तक इतना एक्सट्रीम पॉवर्टी रहेगी और कुछ लोग एप्पल का आईफोन ले रहे हैं और बड़े बड़े मॉल्स आप बना रहे हो, लेकिन अगर आपके पास 300-400 मिलियन लोग जिनके पास खाने को पैसा नहीं है, उस लेवल पर रह रहे हैं, तो आप कैसे कह सकते हो कि आपकी ग्रोथ जो है वो इंक्लूसिव है? तो वहाँ हमें काम करने की ज़रूरत है। इसके लिए क्या चाहिए? Policy level intervention. Policy level intervention क्या क्या किए गए हैं, चाहे आप नरेगा की बात कर लें, चाहे आप हमारा जो ग्रामीण कौशल योजना है उसकी बात कर लें, चाहे अर्बन लाइवलीहुड मिशन की बात कर लें, चाहे सर्व शिक्षा अभियान की बात कर लें, तो इन सब जो स्कीम्स जो लॉन्च की गई हैं, चाहे स्टार्टअप इंडिया की बात कर लें, चाहे जो कृषि संपदा योजना है, इसमें अलग अलग सेक्टर के अलग अलग स्कीम्स हैं, उसको आप इसमें ऐड कर सकते हो। वो सब किए गए ताकि जो ये प्रॉब्लम है रीजनल डिस्पैरिटी को, उसको पूरा किया जा सके। तो ये खुद में टॉपिक बहुत बड़ा है, इसलिए मैं इसको एक शॉर्ट में डिस्कस कर रहा हूँ। एंड इवेंचुअली ज़रूरत क्या है? कैपेसिटी बिल्डिंग की। कैपेसिटी बिल्डिंग मतलब स्किल हो, हेल्थ की सुविधाएं भी हो और एजुकेशन भी हो। जब तक व्यक्तियों के अंदर कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं होगी, उनके अंदर कैपेबिलिटी नहीं होगी, तब तक आप केवल इकोनॉमिक ग्रोथ से भी कुछ ज़्यादा नहीं कर पाओगे। ये ही प्राइमरीली इसमें अप्रोच किया गया, इस टॉपिक में हमने डिस्कस किया है कि जी ट्वेंटी लीडर्स के समिट में भी इसी के ऊपर बात हुई, कैसे Inclusive growth को बढ़ावा दिया जाए, आप पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करो, कैसे फेयरली अक्रॉस सोसाइटी अपॉर्चुनिटी सबके पास हो, स्किल डेवलपमेंट हो, सबके लिए यानी काम करने की कैपेसिटी हो। ये जनरली इस आर्टिकल में बात की गई है टेक्नोलॉजी इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे कैसे बढ़ाई जा सकती है, क्या तरीके इनको सॉल्व करने का, ये इसमें डिस्कस किया गया है, हमने कर लिया। अगला आर्टिकल बात करता है Fraternity के कॉन्सेप्ट के बारे में। Fraternity को हिंदी में कहते हैं बंधुत्व, मतलब भाईचारा एक तरह से। अब ये आर्टिकल बात करता है कैसे इंडिया में जो Fraternity का कॉन्सेप्ट है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में है, वो काफ़ी अलग है। जो Fraternity इंडिया में है और जो आइडिया कॉन्स्टिट्यूशन में है वो कैसे अलग है, ये easily GS paper 2 Indian constitution की इंपॉर्टेंट प्रोविजंस की बात करता है। तो ये टॉपिक भी बहुत, आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट, थोड़ा सा फिलोसॉफिकल है, तो इसको समझेंगे क्या बात हो रही है इस आर्टिकल में। इस आर्टिकल में प्राइमरली बात ये हो रही है कि जो एंजल पुएल की एक बुक है 2019 की, पॉलिटिकल Fraternity, इसमें इन्होंने बोला है कि Fraternity का जो आइडिया है उसको हमें पॉलिटिकल डोमेन में देखना चाहिए। जब भी हम बात करें बंधुत्व की, भाईचारे की, तो हम इसको किस कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं? सोशल या मॉरल कॉन्टेक्स्ट में। यानी अगर मैं आपको बोलूँ कि हम सब भाई हैं, इसका मतलब आपको कि हाँ एज एन ह्यूमन बीइंग हम सब आपस में जुड़े हुए हैं, एज एन इंडियन हम आपस में जुड़े हुए हैं, हमारे एक पास एक रिलीजियस आप कॉनोटेशन लाओ, उसमें आप कह सकते हो कि हमारे बीच भाईचारा है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये असल में सोशल या मॉरल चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहा है कि हम लोग हैं, इंसान, इसलिए हम सब एक तरह का हमें भाईचारा निभाना चाहिए, इस देश के लोग हैं इसलिए ऐसा होना चाहिए, एज ह्यूमन बीइंग हमें ऐसा करना चाहिए, इस पर्टिकुलर रिलीजन के इसलिए ऐसा करना चाहिए। लेकिन ये कॉन्सेप्ट जो है इंडियन सोसाइटी में या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो बात करता है वहाँ पॉलिटिकल Fraternity की बात करता है, क्योंकि इंडिया में डिवीजन बहुत ज़्यादा है। तो इंडिया की Fraternity जो है वो कैसे सोशल मोरल से अलग है, वो चीज़ें डिस्कस की गई इस आर्टिकल में। यहाँ बात ये की गई है कि इनकी बुक में भी बात की गई है कि जो Fraternity का कॉन्सेप्ट है ये बात करता है कैसे लोगों का उत्थान किया जाए, कैसे उनको सशक्त किया जाए, चाहे उनकी हिस्ट्री कितनी भी अलग अलग, क्योंकि हिंसक क्यों न रही हो, लेकिन ज़रूरत है कि उन्हें साथ लाने की। तो यहाँ मुख्य रूप से जो बात की गई कि Fraternity का कॉन्सेप्ट डेवलप कैसे हुआ, ये बात करते हैं प्लेटो, जो एक फेमस पॉलिटिकल फिलोसोफर थे, वो शुरुआत में जब थे उन्होंने अपना लिबर्टी इक्वलिटी वाली बात थी। हालांकि जब आप बात करो प्लेटो की तो उन्होंने बात किया था कि समाज में हर वर्ग के व्यक्ति के पास एक अलग तरह का टैलेंट होता है तो उसको वही काम करना चाहिए। लेकिन इंडिया में हिस्टोरिकली अगर आप देखो, जब इंडिया आज़ाद भी हुआ, अभी हम इसमें डिटेल में जाते हैं तो पहले ये कॉन्सेप्ट देख लेते हैं क्या है, ठीक है। ये ओरिजिन ऑफ कॉन्सेप्ट कहाँ से हुआ है? प्लेटो ने एक बात कही थी कि Fraternity इंपॉर्टेंट है क्योंकि लोग जो हैं वो तभी रह पाते हैं साथ जब खुश रह पाते हैं, जब वो कुछ शेयर करते हैं। जो फीलिंग ऑफ शेयरिंग है, इस कॉन्सेप्ट के ऊपर ही, इसी चीज़ के ऊपर ही जो ग्रीस में जब प्लेटो के टाइम की बात करें तब जो आइडिया ऑफ Fraternity डेवलप हुआ, बंधुत्व इसके ऊपर डेवलप हुआ कि लोग शेयर करते हैं तो चाहे वो नॉलेज हो चाहे खुशियाँ हो, तो वो और ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर होती है लोगों में विजडम परसू करने की, और विजडम जब आप परसू कर लेते हो आपको ज्ञान मिल जाता है, फिर ज्ञान आप लोगों को बटाना भी चाहते हो, वो तभी हो पाएगा जब आपके बीच में एक बंधुत्व है। ये पहला कॉन्सेप्ट था प्लेटो का। उसके बाद भाई अरिस्टोटल ने बोला था कि इंसान जो है वो एक सोशल एनिमल है, एक पॉलिटिकल एनिमल है, वो एक पॉलिस में रहता है, एक साथ रहता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस पॉलिस में अगर इंसान रह रहा है, क्योंकि जंगल में तो रह नहीं रहा, वो साथ साथ रह रहा है, एक शहर में रह रहा है, तो वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है कि न्याय और दोस्ती सबके बीच में रहे। और बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है कि किसी भी पॉलिस में अगर आप रह रहे हैं तो वहाँ पर एक लोगों के बीच में फीलिंग ऑफ भाईचारे की फीलिंग हो, Fraternity की फीलिंग हो। तो यहाँ बात हुई आइडिया ऑफ पॉलिटिकल Fraternity की कि भाई पॉलिटिकल Fraternity भी होनी चाहिए सोशल के अलावा, ताकि वो सोसाइटी एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी उसके बिना, क्योंकि आप एक साथ रह रहे हैं। ये सब कॉन्सेप्ट कब ग्रीस और प्लेटो और अरिस्टोटल के टाइम के। फिर फ्रेंच जब रेवोल्यूशन हुआ था तब कॉन्सेप्ट आया था लिबर्टी, इक्वलिटी और Fraternity का, लिबर्टे, इक्लाते और Fraternity, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम में आया था। और ये एक सिविक पॉलिटिकल जो कॉन्सेप्ट था पहले का कि भाई लोग साथ रहेंगे और एक सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फिर बाद में बात है क्रिश्चियन हो, जो यूरोप में क्रिश्चियन लोग थे वहाँ क्रिश्चियनिटी ने डेवलप किया, as Christians we are like brothers and sisters, वो रिलीजियस आइडेंटिटी थी। इस फिर उसको फ्रेंच रेवोल्यूशन में देखा कि रेवोल्यूशनरी एस्पेक्ट आ गया कि हम फ्रांस के लोग हैं, हमें अपने आप को जगाना है, हमें इक्वलिटी लानी है, हम एज अ Fraternity आगे बढ़ेंगे, डेवलप करेंगे, इनको उखाड़ फेंकेंगे जो हमारे ऊपर एक तानाशाही शासन कर रहे हैं। तो वहाँ उसका एक रेवोल्यूशनरी डायमेंशन आया और उसने फिर चेंज किया कॉन्सेप्ट ऑफ Fraternity को हमेशा हमेशा के लिए, कैसे हम उसको देखते हैं। फिर भाई बात यह कि भारत में भी बात की गई कि भारत में भी ये बात ज़रूरी है Fraternity की। इसी कॉन्सेप्ट में एम सी विलियम की एक किताब है the idea of Fraternity in America, जो बात करते हैं कि Fraternity का जो कॉन्सेप्ट है ना, एक वैल्यू सिस्टम है, सोसाइटी में वैल्यू सिस्टम है और मॉरल वैल्यूज़ के साथ एसोसिएट किए जाते हैं। फिर रिलीजियस वैल्यूज़ आई, मैंने पहले देख लो ना, हमने देखा प्लेटो, अरिस्टोटल, और देखा जाने लग गया कि भाई सोसाइटी में एज अ रिलीजियस आस्पेक्ट भी धार्मिक रूप से भी दिखाया था भाईचारे की बात एज अ रिलीजन अगर आप एक ग्रुप को बिलोंग करते हो। लेकिन इंडिया में फ्रेटर्नल टाइप काफ़ी अलग है। इंडिया में डायमेंशन जो है, ये ये एलिमेंट्री डायमेंशन जो हम बात करते हैं ना, मॉरल वैल्यू वाला, रिलीजियस वैल्यू वाला, ये स्कॉलर राइटर कह रहे हैं कि इंडिया में वो उपलब्ध नहीं है, इंडिया में वो बात ही नहीं है। इंडिया की जो Fraternity का कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी अलग है। वो अलग इस तरह से है कि हमारा जो पास्ट है वो शेयर्ड पास्ट नहीं है, उसमें कई सारी दिक्कतें हैं। हमारे बीच में बहुत सारे डिवीजन है, आइडियोलॉजिकल डिवीजन है, पॉलिटिकल डिवीजन है, रिलीजियस डिवीजन है, कास्टिस्ट सॉरी कास्ट लाइन के हिसाब से डिवीजन है। इसकी वजह से हमारा जो Fraternity का कॉन्सेप्ट है उस तरह से डेवलप नहीं हो पाया। इंडिया में जो आइडियोलॉजिकल मोटिवेशन है वो लोगों के बीच में बंधुत्व को डेवलप नहीं होने देते। आप रिलीजियस आइडेंटिटी खड़ी कर देते हो, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, ईसाई, उसके हिसाब से आप within that religious group of fraternity बनाने की कोशिश करते हो, या विद इन अ कास्ट आप कोशिश करते हो कि अगर आप एक पर्टिकुलर जाति के हैं तो आप सब एक Fraternity के हैं, बाकी वाले दूसरी Fraternity के हैं। तो जो इंडिया में सिविक लाइफ डेवलप हुई है वो काफ़ी अलग है, और संविधान जो बात करता है वो बात करता है कि हमें लिबर्टी, इक्वलिटी, Fraternity चाहिए। लेकिन वहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया में जब ये चीज़ें आई भी तो बात किया गया कि सबसे पहले तभी ये चीज़ें हो पाएंगी जब तक आप कास्ट प्रिविलेज को ख़त्म नहीं करोगे। अगर आप सोसाइटी में, आपकी सोसाइटी कास्ट से बटी बटी हुई है, जो केवल हिंदुइज्म में नहीं, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी में भी फैला हुआ इंडिया में, सिखिज्म में भी है, तो कास्ट आइडेंटिटी जब तक है तब तक डिफरेंट कास्ट के लोग एक दूसरे को भाई मानेंगे कैसे, उनके बीच बंधुत्व बनेगा कैसे, Fraternity की फीलिंग कैसे आएगी? तो वो हटाना बहुत ज़रूरी है। और उसको दूर करने के लिए आपने रिजर्वेशन का प्रोविजन पहले लाया था कि रिजर्वेशन होगा, लोग इकोनॉमिकली एम्पावर होंगे तो सोशली एम्पावर होंगे, फिर उनके बीच में भावनाएं ख़त्म हो जाएंगी। इसलिए आपने रिजर्वेशन, जिसे हम अफर्मेटिव एक्शन भी कहते हैं, वो लागू किया ताकि इक्वलिटी थोड़े लेवल पर आए और सोशल इकोनॉमिक गुड्स है। लेकिन होता ही है कि जब ऐसा कुछ आता है तो उनके पीछे भावना और वैमनस्य की आ जाती है कि भाई देखो रिजर्वेशन है या ये है वो है, उनको प्रेफर किया जा रहा है, इस रिलीजन के लोगों को ज़्यादा प्रेफर किया जा रहा है, तो वहाँ इक्वलिटी जिस हिसाब से आनी चाहिए वैसे आ भी नहीं पा रही है। तो इसलिए ऐसी जो दिक्कत है वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम ये समझें कि इंडिया में जो फ्रेटर्नल टाइज़ हैं वो कास्ट लाइन के हिसाब से बटे हुए हैं। जो हम अभी तक मॉरल, रिलीजियस, जो हमने प्लेटो अरस्तु की बातें की, उनसे अलग इंडिया में कास्ट कॉन्शियसनेस बहुत ज़्यादा है। एक पर्टिकुलर कास्ट ग्रुप लोग अपना ग्रुप बनाते हैं, वो अपने हित की बात करते हैं और दूसरे से नफरत करते हैं। स्पेसिफिकली जो सो कॉल्ड जिन्हें स्मॉलर कास्ट, जिन्हें लोअर कास्ट कहा जाता है, उनके खिलाफ हेट्रेड की बात भी आती है। अब हुआ ये कि पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन जब इंडिया में स्टार्ट हुई, कास्ट कंसोलिडेशन जब स्टार्ट हुआ इंडिया में, क्योंकि कई अलग कास्ट ग्रुप्स को एक साथ लाके उनकी वोट की राजनीति जब शुरू हुई, तब हमने देखा है कि अब यहाँ पर रिलीजन पोलराइजेशन भी स्टार्ट हुआ। रिलीजन के हिसाब से लोगों को साथ लाना, बोलना कि एज ए हिंदू या एज ए मुस्लिम आप साथ आइए, लेकिन within that there is a divide along different caste groups. तो जो इंडिया में Fraternity का कॉन्सेप्ट है वो कास्ट कम्युनिटीज़ के अंदर ज़्यादा बना हुआ है, इसलिए जो पॉलिटिकल यूनिटी की हम बात करते हैं असल में हो नहीं पाती। और इसीलिए जब हम लिबर्टी, इक्वलिटी, Fraternity की बात करते हैं और जब हम अंबेडकर अंबेडकर का जो बी आर अंबेडकर का जो कॉन्सेप्ट है कि हम पहले सिविक इक्वलिटी लाएंगे उसकी बात करते हैं, तो इंडिया में उसको लेकर बहुत सी दिक्कतें हैं ड्यू टू दिस डिफरेंस कि अलग अलग कास्ट ग्रुप के अपने विवाद रहे हैं अपने, और अपर लोअर का जो डिवीजन रहा है वो बहुत ही बुरा रहा है, इस वजह से वो साथ नहीं आ पा रहे हैं। या वो जो हम फ्रेटर्निटी जैसे फ्रांस में देखते हैं, जैसे हम यूरोप की ग्रीस की पुरानी वाली फ्रेटर्निटी की बात करते हैं, वैसा इंडिया में एप्लीकेबल नहीं है। यहाँ पर स्कॉलर ने एक और बात की है राइटर ने कि वो जॉन रॉल्स की थ्योरी को लेके आते हैं। जॉन रॉल्स एक पॉलिटिकल फिलोसोफर है, थ्योरिस्ट है। इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया अपनी किताब इनकी थ्योरी ऑफ जस्टिस, इन्होंने एक डिफरेंस प्रिंसिपल दिया था। इन्होंने दो प्रिंसिपल अपने बेसिकली बताए थे थ्योरी ऑफ जस्टिस में। इन्होंने कहा था सोसाइटी में अगर जस्टिस चाहिए ना तो सबके पास एक बेसिक सिविल लिबर्टी होनी चाहिए, सबके पास, हर व्यक्ति के पास इक्वल लिबर्टी होनी चाहिए, चाहे कोई भी हो, इसमें वो कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। उनका पहला प्रिंसिपल था। उनका कहना था सोसाइटी को अगर जस्ट बनाना है, फिर बनाना है, तो दूसरा प्रिंसिपल लाते हैं सोशो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी का। उनका कहना है किस लेवल पर सोशो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज रह, तो उन्होंने उसमें बोला था इनइक्वालिटीज दो लेवल पे हो सकती है। पहला, अगर सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिली हो एक काम करने की, जैसे अगर आप एग्जाम का टेस्ट लो, हर कोई वो टेस्ट देने बैठ रहा है, हर किसी ने एक सेमेस्टर पढ़ा है, और कुछ लोग अगर ज़्यादा नंबर ला रहे हैं और कुछ कम ला रहे हैं, लेकिन सबको अपॉर्चुनिटी बराबर मिली थी सेम नंबर स्कोर करने की। वो पहला प्रिंसिपल है, वो देश में भी अप्लाई करते हैं कि सबको अगर इक्वल अपॉर्चुनिटी मिली और कुछ लोगों ने ज़्यादा पैसे बना लिए और वो ज़्यादा अमीर हो गए, तो वो इनइक्वालिटी चल सकती है। लेकिन विद इन दिस इनइक्वालिटी वो एक दूसरा प्रिंसिपल लाते हैं जिसे कहते हैं डिफरेंस प्रिंसिपल। काफ़ी फेमस है डिफरेंस प्रिंसिपल। इस प्रिंसिपल के हिसाब से जॉन रॉल्स कहते हैं कि कि अगर इनइक्वालिटी है और जो सबसे लोएस्ट सेक्शन है किसी सोसाइटी का, जो सबसे प्रताड़ित सेक्शन है, उसको अगर फ़ायदा मिल रहा है तभी केसेस में हम इनइक्वालिटी को बर्दाश्त कर सकते हैं कि वो है तो कोई बात नहीं है। उनका कहना है कि अगर एक शॉर्ट बताऊं तो इनके दो प्रिंसिपल है। पहला, सबके पास इक्वल लिबर्टी होनी चाहिए। सेकंड, अगर सोशल इनइक्वालिटी है तो दो तरह की ही हो सकती है। पहला, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। दूसरा, डिफरेंस प्रिंसिपल, जहां वो कहते हैं कि सोसाइटी में बहुत ज़्यादा डिवीजन है तो जो सबसे निचला वर्ग है, सबसे हाशिए पे जो है, अगर उसके बढ़ावे के लिए आप कोई चीज़ ला रहे हो जो थोड़ी इनइक्वालिटी ला रहा है, वो अलाउड होनी चाहिए ताकि सबके बीच में एक लेवल प्लेइंग फील्ड आ सके, सब बराबरी पे आ सके। ये कॉन्सेप्ट इनका भी दिया गया था। तो इनका कहना था कि जब तक इक्वालिटी नहीं आएगी तब तक आप फ्रेटर्निटी की बात कर क्या सकते हो। लेकिन ये सब करने के लिए भी ना इंडिया में एक बड़ी दिक्कत है। इंडिया में पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी भी लाने के लिए कुछ चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं कि पहले हमें केवल सोशल इनइक्वालिटी को ही नहीं बाहर करना है, सोशल सॉलिडारिटी बढ़ाने के लिए हमें पहले एक भावना ही डेवलप। देखिए एक पॉइंट होता है सोशल सॉलिडारिटी, कि सामाजिक रूप से आप आपस में बंधुत्व रखते हैं कि हम साथ हैं, हम इक्वल हैं। वो तभी हो पाएगा जब आप इनइक्वालिटी को हटाओ। लेकिन एक और बात यह भी है कि कभी-कभी सोशल सॉलिडारिटी हेट के ऊपर भी बेस्ड हो सकती है कि मान लो हम सब इंडियन हैं, हम कहें पाकिस्तान है सामने, हम पाकिस्तान से नफरत करते हैं इसलिए हम सब हिंदुस्तानी एक हैं। क्या ये बात सही लग रही है आपको? बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि ये जो आइडेंटिटी बनाई गई है, हालांकि पाकिस्तान में यूज़ किया गया इसका बड़े लेवल पे, कि कहा जाता है वो स्टेट इसलिए एग्जिस्ट करता है क्योंकि उसको जो स्ट्रॉन्गेस्ट चीज़ है जो उनको साथ ला रही है वो उनको फेयर ऑफ इंडिया है। तो ये सोशल सॉलिडारिटी जो पाकिस्तान ने डेवलप किया एज अ नेशन स्टेट, एज कि भाई इंडिया हम पे हमला कर देगा इसलिए आर्मी हमें चाहिए, इंडिया हम पे हमला कर देगा इसलिए हमें साथ रहना है। ये जो सॉलिडारिटी है जो वो लाते हैं, it's basis based on hate, on the basis of कोई ये और है उसके हिसाब से आप साथ आ रहे हो, इसलिए नहीं कि आपको साथ आना है। तो वो जो ये सॉलिडारिटी है, ये ऐसी सॉलिडारिटी है जहाँ इनइक्वालिटी आपस में जो है वो बनी रहती है। अभी अगर आप देखो जो रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट होते हैं उसमें हिंदू या मुस्लिम दंगे हो गए, तो उसमें आप हिंदू जितने हैं मुस्लिम जितने हैं वो सब एक रिलीजियस आइडेंटिटी को मान के साथ आ जा रहे हैं, वो उस सॉलिडारिटी पर आ रहे हैं कि हम सब हिंदू या हम सब मुस्लिम हैं। लेकिन हो तो भाई, पर जो आपस में इनइक्वालिटी है उसका क्या हुआ, उसको भी तो दूर करो। जो कास्ट लाइन की डिवाइड है वो है ही है, जो अमीर गरीब है वो है ही है। तो इनका कहने का मतलब है कि जब तक हम ये प्रिविलेज और अंडर प्रिविलेज को दूर नहीं कर पाते तब तक अगर हम ऐसी सोशल सॉलिडारिटी भी करते हैं हेट के नाम पर, तो ये किसी काम की सॉलिडारिटी नहीं है, ये Fraternity असली Fraternity नहीं है। जैसे अभी इनका कहना है स्कॉलर का, राइटर का, कि जो हमारे में नेशनलिज्म के नाम पर जो रिटोरिक बनाया जा रहा है लोगों के बीच में आइडेंटिटी क्रिएट करने की, वो काफ़ी गलत है। इससे और ज़्यादा हिंसा फैलेगी, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को काफ़ी और समस्याएं फेस, फेस करनी पड़ सकती है इस तरह की चीज़ों से जो कर भी रहे हैं ऑलरेडी। तो इससे एक फंडामेंटलिज्म ग्रो होता है जो कि असल में Fraternity नहीं, ये एक भाईचारा नहीं है कि भाईचारा इसलिए निभा रहे हो क्योंकि किसी को पीटना है आपको। आपको भाईचारा इसलिए निभाना चाहिए ताकि आपको ग्रो करना है, आपको ग्रोथ चाहिए, आप कैसे विकास करो और कैसे आपस की जो इनइक्वालिटी उसको दूर करो। ये राइटर का सेंस इस हिसाब से जा रहा है कि वो यहाँ पर कहती है Fraternity इसलिए इंडिया में starkly different from how it's in west. और जो, जो संविधान भी जो बात करता है वो रियलिटी में अप्लाई करने के लिए केवल सोशल इकोनॉमिक आप कर लो उससे काफ़ी नहीं है, आपको एक लेवल पर आकर इसको दूर करना पड़ेगा। और इंडिया में जब तक कास्ट और का आइडिया है और आइडिया ऑफ पॉलिटिकल Fraternity है, ये साथ साथ नहीं रह सकता। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम फ्यूचर की पॉलिटिक्स इस हिसाब से करें जहाँ पर हम सबको साथ लाने की बात करें। तो इस पूरे आर्टिकल में जो मुख्य रूप से बात की गई वो यही थी कि भाई कैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जिस पॉलिटिकल Fraternity की बात करता है इंडिया में एग्जिस्ट नहीं कर पाता, ये उस चीज़ के बारे में बात कर। और ये आर्टिकल लिखा था मुगलन भारती ने, ठीक है। ये हो गया आर्टिकल जो हमने पढ़ा Fraternity के बारे में कि कैसे कॉन्स्टिट्यूशन में जिस फ्रेंच रेवोल्यूशन को आइडिया मान के आपने जो एक Fraternity की बात करी है वो कैसे एप्लीकेबल इंडिया में उस तरह से हो नहीं पाता। अब हमारे अपने आखिरी आर्टिकल की तरफ, जीएम क्रॉप्स के बारे में। तो जो हाल ही में एक डिसीजन लिया गया था कि जो मस्टर्ड है उसको ग्रो किया जाएगा, उसके बारे में आर्टिकल बात करता है। और पेपर थ्री में जो एग्रीकल्चर का सेक्टर है, मेजर क्रॉप्स पैटर्न, उसके लिए बहुत रेलेवेंट है टॉपिक। सबसे पहले क्या है कहानी, देखिए जीएम क्रॉप्स क्या होते हैं। ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है। इसके अंदर होता क्या है कि आप किसी प्लांट के जीन में बदलाव करते हैं। मान लो ये एक प्लांट का जीन है, ये स्ट्रक्चर वही है, यहाँ पे आपने इसको कट करके हटा दिया इसकी जगह इसको लैब में ले गए, कुछ बदलाव किए इसमें, इसमें कुछ ऐसी शक्तियाँ डाल दी कि अब एक नया आपने जीन चेंज करके दोबारा इसको यहाँ लगाया, जिसके बाद इस पेड़ के अंदर ये क्षमता आ गई कि कोई भी अगर अब इसके बाद बैक्टीरिया इस पर हमला करता है तो उससे लड़ पाएगा, कोई भी फंगस इस पर हमला करता है उससे लड़ पाएगा। ये अपने लैब में ले जाकर इसको जेनेटिकली इंजीनियर कर दिया, इसकी जीन में बदलाव कर दिए। जब आप किसी की जीन में ऐसा मॉडिफिकेशन करते हैं कि वो सिर्फ उस प्लांट में ही नहीं, उस प्लांट के बाद जितने प्लांट वहाँ से निकलेंगे उन सब में वो बदलाव होते रहेंगे। सो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है। ये अब किया जा रहा है बदलाव ताकि और ज़्यादा क्रॉप्स की ग्रोथ बढ़े, क्योंकि डिमांड हमारी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमें ग्लोबल फूड सिक्योरिटी चाहिए, न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी भी चाहिए साथ साथ, कि चावल और आलू खा खा के आप जी तो सकते हो लेकिन आप न्यूट्रिशियस जीवन नहीं जी पाओगे। न्यूट्रिशन बढ़ाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है वहाँ पर हम ऐसी क्रॉप्स को बढ़ाएँ जो कि क्लाइमेट चेंज को एडजस्ट कर पाएँ, जो बाढ़ आती है, सूखा पड़ता है, उसको उसको एडजस्ट कर पाएँ। इसीलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारा जो एक ज़ीरो हंगर का टारगेट है 2030 तक कि दुनिया में भुखमरी को बिल्कुल ख़त्म ही कर देंगे, वो करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी क्रॉप को इस तरह डेवलप कर पाएँ। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब हम देख रहे हैं कि क्रॉप्स को जेनेटिकली मॉडिफाई लगातार किया जा रहा है और हम देख रहे हैं इससे होगा ये कि फूड प्रोडक्शन भी बढ़ा है और किसानों को इसका फ़ायदा भी मिला। देखिए इससे पहले जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया था तो हाइब्रिड क्रॉप्स की बात है। देखिए हाइब्रिड क्रॉप्स में क्या होता है, आपने एक वैरायटी का क्रॉप लिया, ए वैरायटी और बी वैरायटी, दोनों में इंटरचेंज, दोनों में आपने क्रॉस करा के एक थर्ड वैरायटी बना दी जो हाइब्रिड वैरायटी आ गई। उसमें आपने किसी क्रॉप के किसी जीन में किसी को लैब में ले जाके चेंज नहीं किया है जेनेटिकली। तो हाइब्रिड क्रॉप्स में ग्रोथ हुई, लेकिन दिक्कत यह है कि उनमें काफ़ी दिक्कतें भी आई। अब जो है हमारा काम उससे चलने वाला नहीं है। ग्रीन रेवोल्यूशन जब हुआ, हाइब्रिड क्रॉप्स आई, तो हमने देखा कि 50 मिलियन टन ग्रोथ थी, अब जाके 300 मिलियन टन हो रही है। तो it it has led to a growth in the output of agriculture in India specifically, और काफ़ी हमें फ़ायदा भी मिल रहा है। लेकिन अब रिक्वायरमेंट है कि हम क्लाइमेट चेंज और न्यूट्रिशन जो हमारे लोगों को चाहिए उसको ध्यान में रखते हुए अपने क्रॉप पैटर्न को डेवलप करें। और इसलिए जेनेटिक जेनेटिक डाइवर्सिटी को ध्यान में रखते हुए ट्रेडिशनल फार्मिंग को बचाया भी जा सकता है इससे। मान लो कोई ट्रेडिशनल क्रॉप ग्रो की जाती है जो बिल्कुल विलुप्त होने के कगार पर है, क्योंकि कोई अगर जैसे एक कीड़ा आ गया कोई कहीं से और एक पर्टिकुलर क्रॉप को खाए जा रहा है और वो क्रॉप बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगी, तो आप उसमें जेनेटिकली मॉडिफाइड करके अगर उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सको, लंबे समय तक उसको रख सको, तो वो एक जो आपकी ट्रेडिशनल जो आपकी क्रॉप थी वो भी बच जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो जेनेटिक फार्मिंग का, हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का भी। और अभी कहानी ये है कि जो international service for the acquisition of agri biotech application जो 2020 में आया था, उन्होंने कहा था कि 72 कंट्रीज ने ऑलरेडी जीएम क्रॉप्स को अडॉप्ट कर लिया है, either as a human food और एज एन एनिमल फीड या फिर कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए। कमर्शियल कल्टीवेशन में इंडिया को बहुत बड़ा फ़ायदा इसको हुआ है, जो इंडिया ने पहले बीटी कॉटन, जो इंडिया में पहला जो एक कमर्शियल क्रॉप जो जेनेटिकली मॉडिफाइड थी इंडिया में ऐड की थी। उससे पहले इंडिया का कॉटन का एक्सपोर्ट गिरता जा रहा था, किसानों को बहुत नुकसान हो रहे थे। एक बार हमने जैसे ही जीएम क्रॉप चीटी बीटी कॉटन इंडिया में इंट्रोड्यूस किया, जो कि बलवम के खिलाफ रेसिस्टेंट था, बलवम जो उनको नुकसान पहुंचाता था, तो उसके बाद से इंडिया में कॉटन का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और यही जो रिपोर्ट है इसमें ये भी बताया जाता है कि जीएम क्रॉप्स ने लगभग वन पॉइंट दो बिलियन लोगों को फ़ायदा पहुंचाया है Argentina, India, China, India, Australia, sorry Argentina, Brazil, Canada, India और यूनाइटेड स्टेट्स में। देशों के नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फ़ायदा पहुंचा इतने लोगों को कैसे, इकोनॉमिकली भी और बाकी तरीके से भी, क्योंकि जो जानवरों का जो फीड होती है, सोयाबीन वगैरह या और भी कई चीज़ें जो डेवलप की जाती हैं, जो जानवरों को भी खिलाई जाती हैं ऑस्ट्रेलिया या यूएस में, वहाँ पर ब्राज़ील में, तो उसके लिए भी इस्तेमाल यहाँ पे होता है। और इंडिया में बीटी कॉटन की हमने सक्सेस स्टोरी देखी ही देखी है। अब जो है जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है ये और ज़्यादा बढ़ रहे हैं, और चाहे मेज़ हो, सोयाबीन हो, कॉटन हो, कैनोला हो, यहाँ इसकी और ज़्यादा डिमांड बढ़ रही है और ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, क्योंकि एक तो ये हर्बिसाइड रेसिस्टेंट होते हैं, दूसरा ये क्लाइमेट रिजिलियंट होते हैं, तो ईजिली ख़राब नहीं होती फसल, तो किसानों को बहुत बेहतर आउटपुट मिलता है। इसी को ध्यान में रखते हुए हम देख रहे हैं कि इंडिया में लगातार अब डिमांड हो रही है कि इंडिया भी जीएम क्रॉप्स की ओर बढ़े। जीएम फूड क्रॉप्स जो है 1996 से चले आ रहे हैं और पिछले 25 सालों में हमने देखा है कि काफ़ी ज़्यादा बायो सेफ है। लेकिन एक मुद्दा ये भी है कि क्योंकि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, तो एक इनका क्रिटिसिज्म ये होता है कि जब आप किसी चीज़ की जीन को मॉडिफाई करते हो तो कुछ अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं जो जनरेशनल हो, जो अभी हमें पता ना चले, अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेज या फिर अनइंटेंडेड म्यूटेशन, जो म्यूटेशन लॉन्ग रन में हो, शायद हो सकता है 25 सालों में ना हो, 50 साल बाद किसी एक क्रॉप में वो म्यूटेशन हो जाए, क्योंकि हमने बदलाव अभी किए हैं, 3 जनरेशन बाद कहीं पे बदलाव हो तो उसका क्या नुकसान होगा हमें पता नहीं है, क्योंकि ये जो ये जो जेनेटिक म्यूटेशन हो सकता है उसका हमें पता नहीं है, और वो लॉन्ग टर्म में होगा तो उसका नुकसान क्या होगा हमें पता नहीं, इसलिए हमें इसका भी ध्यान रखना ज़रूरी है। हालांकि 25 साल से बायोसेफ्टी अभी तक साबित तो हो रही है जीएम क्रॉप्स की, तो इसलिए ये रेलेवेंट इसको बना देता है। फिर अब बात क्या आ रही है कि भाई अभी इंडिया के साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत है कि जब हम मस्टर्ड की बात करें, जिसको अभी एक तरह से परमिशन मिली है to grow as a genetically modified crop, देखिए जीएम क्रॉप्स के साथ दिक्कतें क्या होती है कि जीएम क्रॉप्स के साथ अक्सर जो सीड्स हैं वो ग्रो किए जाते हैं। तो इंडिया में जो फार्मिंग सेक्टर है वो ऐसा है कि लोग, किसान अपने खुद की फसलें उगाते हैं, उनसे खुद बीज बना के बाद में अगली फसलें बोते हैं। तो कहा यह जाता है कि जीएम क्रॉप्स के साथ दिक्कत ये होगी कि सीड का मोनोपोली हो जाएगा, जो कंपनी है वो सीड देगी, फिर मनमाना कीमतें वो वसूलेंगी किसानों से। इससे अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, म्यूटेशन हो सकता है जो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया, बीमारियां फैल सकती हैं। और प्रकृति में क्या बदलाव आया हमें पता नहीं। हो सकता है कि जो हम ऐसा क्रॉप बना रहे हैं जो मान लो आ, किसी पेस्टिसाइड से इन्हें बचाता है, लेकिन वो पेस्टिसाइड फूड चेन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, वो सारे पेस्टिसाइड मर जाएंगे तो हमारा फूड चेन ख़राब हो जाए। तो, तो ये सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट हैं।
अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, या फिर जो उसका इस्तेमाल कुछ एक जो जैसे क्रॉप्स को फूड चेन का नुकसान हो गया, ये भी बात हमने समझ ली। तो ये कारण है जिसकी वजह से जीएम क्रॉप्स को लेकर एक डर है। अब इंडिया के साथ दिक्कत है कि इंडिया को जो एडिबल ऑयल है जिससे हम खाना बनाते हैं, स्पेसिफिकली मस्टर्ड ऑयल, वो बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए। अब उसकी जो पैदावार है बहुत कम इंडिया में, तो यील्ड कम है, तो इसलिए उसकी इकोनॉमी, उसके प्रोडक्शन को बढ़ाना हमारे लिए इकोनॉमिकली भी और न्यूट्रिशन वाइज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया में सबकी थाली का एक महत्वपूर्ण वो एक हिस्सा है। इसीलिए यहाँ पर जो centre for genetic manipulation of crop plants है, उन्होंने डीयू की, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की साउथ कैंपस में ये डेवलप किया गया GM mustard hybrid D M H eleven, इसको परमिट दिया कि इसकी यील्ड भी ज़्यादा है और बेहतर ये प्रोडक्शन भी देगा। और क्योंकि पब्लिक यूनिवर्सिटी है तो कोई आपको पेटेंट की दिक्कत या बाद में मैनिपुलाइज कर लेंगे प्रोडक्शन, वो दिक्कतें भी इसके साथ नहीं है। और जो ये बारनेस या बार्टर सिस्टम पे काम करता है, इसमें आपको ज़्यादा हर्बिसाइड टॉलरेंस भी इनके पास होगी, तो कोई दिक्कत भी नहीं आएगी और एक बेहतर सॉइल मॉइस्चर भी बचेगा, न्यूट्रिशन भी बचेगी, और इसको काफ़ी हम देख सकते हैं एग्रीकल्चर के फ़ायदेमंद लॉन्ग टर्म में हो सकता है। इसीलिए इसको जीईएसी ने, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने अक्टूबर पिछले साल ही इसको एक डिसीजन लिया था कि इसका अब एक कल्टीवेशन पेरेंटल लाइन का होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इससे इंडिया का जो जेनेटिक इंजीनियरिंग रिसर्च सेक्टर्स को बहुत फ़ायदा होगा और कई सारी क्रॉप वैरायटीज़ पे रिसर्च स्टार्ट होंगे, हमारे पास फूड सिक्योरिटी बढ़ेगी, एक्सपोर्ट का इंपोर्ट का बिल घटेगा, और जो इसमें हाइब्रिड प्रोडक्शन तरीका इस्तेमाल किया गया है, barnase barter based hybrid production, इससे और बेहतर मस्टर्ड हाइब्रिड्स बनेंगे जिनकी यील्ड भी ज़्यादा होगी, ऑयल की क्वांटिटी भी ज़्यादा मिलेगी और वो रेसिस्टेंट भी होंगे बीमारियों को लेकर। तो इसलिए एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्टेप है सेल्फ रिलायंस की तरफ। इससे फार्मर्स को भी पर हेक्टेयर फ़ायदा मिलेगा, डोमेस्टिक कंजम्पशन जो है वो अराउंड 25 मिलियन टन का, इंडिया में भी केवल 8 मिलियन टन की पैदावार है, उत्पाद हो पाता है, तो और ज़्यादा बढ़ जाएगा और ऑयल इंपोर्ट्स में इंडिया को कई सारे करोड़ का फ़ायदा भी होगा। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया, जो हमारी कोशिश है कि फार्मर्स की इनकम को डबल करना है, ऑयल इंपोर्ट घटाना है, सेल्फ रिलायंट बनाना है, तो उसके लिए एक बहुत बड़ा स्टेप ये हो सकता है GM Mustard क्रॉप का हाइब्रिड जो इंडिया में शुरू होने वाला है। अब ये तो बात हो गई इस आर्टिकल की। अब एक चीज़ देख लेते हैं कि भाई ये साइंस कौन सी है इसके पीछे, वो जो हमने बोला अभी कि कैसे ये हाइब्रिड काम करता है। देखो ये क्या होते हैं, दो आप लेते हो, एक पेरेंट लिया जिसमें पॉलन है, ये एक फर्टाइल पेरेंट है, यानी जिसके अंदर आपके स्टिग्मा और स्टेराइल एथर है जो क्रॉस करता है आपके मेल के साथ जिसमें फर्टाइल एंथर है, यानी ये स्टेराइल है मतलब ये और ज़्यादा खुद में सीड डेवलप नहीं कर सकता, फर्टाइल है ये कर सकता है। इन दोनों को मिला के आपने फिर एक एफ वन हाइब्रिड बनाया जिसके अंदर कैपेसिटी है बेहतर फर्टिलिटी की और बेहतर पैदावार की। इन दोनों को क्रॉस करा के अपने एफ वन हाइब्रिड डेवलप किया। तो नाइनटीन नाइन्टीज़ का सिस्टम है, इसे बार्नेस बार्टर सिस्टम इसलिए कहते हैं। जो मेल है ये स्टेराइल है, इसके अंदर जो, जो पहला जीन है बार्नेस, ये इसके अंदर होता है बार्नेस। इसके अंदर जो फर्टाइल फीमेल ग्रुप है इसके अंदर दूसरा जीन होता है जिसे हम कहते हैं, एक तो हो गया बार्नेस जो, और यहाँ पर आपका दूसरा है जो फर्टाइल है जिसमें आपका बार स्टार है, और इन दोनों से मिला के आप एक थर्ड बनाते हो जहाँ बार स्टार बार्नेस कॉम्प्लेक्स बन जाता है। बार स्टार यहाँ से आया, बार्नेस यहाँ से आया, इन दोनों को मिला के आपने एक बार स्टार बार्नेस कॉम्प्लेक्स वाला हाइब्रिड बना दिया जिसकी प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा है और जिसका आउटपुट भी बेहतर है। तो ये बेसिक सी कहानी है डी एम एच वन धारा जो हमारा एक जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड डेवलप किया इसके बारे में। आई होप आपको क्लैरिटी मिल गई हो क्या सिस्टम है इसका, कि आपने एक मेल और एक फीमेल लिया जिसके पास एक में बार्नेस है और एक में बार स्टार है, दोनों को मिक्स किया, फिर आपने जो हाइब्रिड बनाया उसके पास बार्नेस बार, बार स्टार का कॉम्प्लेक्स है जो बेहतर प्रोडक्टिविटी भी देगा और सीड्स भी डेवलप कर पाएगा। It will be fertile and not sterile. Sterile मतलब जो आगे ग्रो नहीं कर पाए, ये कर सकता है, सीड जनरेट भी कर सकता है। तो ये हो गई मस्टर्ड की बात, और ये था आज का हमारा आर्टिकल जहाँ हमने समझा कि कैसे जो जीएम क्रॉप्स है हमारी ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फूड सिक्योरिटी के लिए भी और सेल्फ रिलायंस के लिए भी। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching onlyias.